हाँ, राजुवे कुछ बात करना चाहेंगे हाँ, उसकी चर्चा मेरी उनके साथ दो-तीन साल से चलती है वो जब यहाँ नाकपुर नहीं आये थे लोकमत समाचार के संपादक नहीं बने थे उसके पहले से हम उने जानते है तो हमारी उनकी यह चर्चा चलती है यह वेकलपिक अखवार, वेकलपिक मीडिया, वेकलपिक पत्रिकाओं के बारे में और चर्चा चलते चलते लगबग एक हम लोगों ने फैसला किया कर लिया है, लगबग ने मियान पर प्रतिशत हो गया है कि अगले साल बर के अंदर या जादा से जादा दो साल के अंदर ऐसा कुछ हम शुरू करेंगे और वो जो होगा वो अखवार के स्वरूप में हो सकता है पत्रिका भी हो सकती है लेकिन उसका जो स्वरूप होगा वो थोड़ा सा ये जो वेस्टरन है इससे अलग होगा अभी जो उन्होंने कहा कि अभी तो जितने भी अखवार है वो सब वेस्टरन है वो लोकमत समाचार हो या टाइमस ओफ इंडिया हो वेस्टरन इस सेंस में है कि उनके जो सरोकार है उसमें जो चिंताएं है वो उस वर्ग की हैं जिसका भारत से कुछ लेना लेना ने लिए खवरें भी उसी वर्ग की हैं अब आज खवर है अरुम जैटली का एक बड़ा स्टेटमेंट है छे कॉलम में है कि आयात बढ़ा है तो देशका बहुत भला हो गया हाँ बहुत बड़ा स्टेटमेंट है अच्छे कॉलम में हैं और उन जटली कहता है कि इतना विदेशों से हम आयात करेंगे उतना ही देश का भला हो रहा है तो और ये सरोकार किन के हैं ये सरोकार उनके हैं जो इंपोर्ट करने वाले लोग हैं उसमें ये टाटा बिरला डालमिया धिरुआ यंबानी भी हैं वो सिर के 90 करोड लोगों के मतलब की हो सकती है वो पवन गुपता उस दिन सुना रहे थे ना एक कहानी सुना रहे थे कि खबर छपी अखवार में कि मद्धि प्रदेश में मालवा के छेत्र में कवों ने गोसले बीच में बनाए तो किसानों को समझ में आ गया कि इस साल बारिश ब कि या दो अखवार में छपी है और बहुत छोटी सी छपी है तीन या चार लाइन की खबर है लेकिन ये खबर तो 90 करोड हिंदुस्तानियों की खबर है बाने 90 करोड या 95 करोड या 99 करोड हिंदुस्तानी तो इसी तरह की खबर की प्रतिक्षा में रहते हैं ना उनको पानी की जरूरत है तो पानी को जानने वाले जो लोग हैं उनके भी जरूरत है उनके विज्ञान की जरूरत है उन सूचनाओं की जरूरत है जिन सूचनाओं के आधार पर ये पता चलता हो कि पानी अच्छा आने वाला है या कम अच्छा आने वाला है वो बकरी की कहानी इन्होंने सुनाई कोलापुर के साथίνेश इंबला हाऊस था तो किसान ने समझा दिया कि बारिष अच्छी होगी तो और वो समझ में आ गया और हो भी गई, वो सिर्फ बकरी के व्यवहार को देखकर, वो किसान जानता है कि बारिष अच्छी होने वाली है चीटी के व्यवहार को देखकर कोई जानता है कि बारिष अच्छी होने वाली है तो ये जो लोक व्यवहार है, लोगों की जो समझ है, लोगों की जो माननिताएं हैं, लोगों की जो परंपराएं हैं उनसे जुड़ी हुई खबरें तो किसी भी अखवार में नहीं होती है, होती है तो बहुत कम होती है, सालों में कभी एकाद बार देखने को मिलती है, उन पे कोई चर्चा नहीं होती है, कोई संपाद किये टिपणी नहीं होती है, ये सब तो होता है, और ये अब हम जब से हम की समझ बनी है तो ये दिखी रहा है हम लोगों को कि अखवार भी जो निकल रहा है वो उनी लोगों के लिए निकल रहा है जो देश विनाश के काम में लगे हैं या सत्यानाश के काम में लगे तो हम जो अपना अखवार बनाएंगे चलाएंगे ये तो हम लोगों ने तै कर लिया है कि वो करना है हमको और ये इसलिए करना है कि जो अभी उन्होंने थोड़ी देर पहले बताया कि जैसे जैसे आंदोलन का प्रभाव बढ़ेगा तो आपकी अभी जो खबरे आ रहे हैं वो भी बंद हो जाएंगे ये बिलकुल स नहीं देखना है हमें तो आपकी खबर तो हमारे लिए उतनी महत्तु कि नहीं कल को ये 10 लाग एक करोड़ रुपए होगा अगर आजीव दिक्षित की खबर छपएगी तो एक करोड़ गया तो ये अखवारों के साथ होगा तो वो तो आपके साथ नहीं आएंगे ये आप जान लीजे कि जो इस्थापित समाचार तंत्र है माने ये अखवारों का तंत्र है ये हमारे साथ नहीं आने वाला है ये जाने वाला है अपने मालिकों के साथ लेकिन इस तंत्र में कुछ ऐसे लोग हैं वो अपने साथ आ सकते हैं जो जिनकी समवेदना हैं सामान लोगों स जुड़े हुए हैं जमीन के लोग हैं जिनके सरोकार ऐसे हैं बले वो वहां बैठे हैं वो उनकी मजबूरी हो सकती है लेकिन उनके मन में तो कहीं यही बोलता है या कहीं घटित होता है या सोचते समझते हैं तो अखवारों के तंत्र में जो ऐसे लोग बैठे हुए हैं जिन तो हम ये करेंगे जरूर, ये मिश्रा जी को मैं बताना चाहता हूँ कि दो साल के अंदर हम वेकलपिक मीडिया खड़ा करेंगे इस तेश में, अखवार भी निकालेंगे, मैगजीन भी निकालेंगे, लेकिन उनका स्वरूप जो होगा, वो ऐसा नहीं होगा, ये नैशनल जै जाएगी, या एक जिले में पढ़ा जाएगा, इस तरह का होगा, और उसमें सरोकार जो होंगे, वो साधरन आदमी के होंगे, उसमें खबरों की जो प्रमुखता होगी, वो ऐसी खबरें उसमें चार कॉलम की होंगी, कि मालवा के किसानों ने कवों के गोंसलों को देखकर पानी का पता लगा लिया, ये हमारे लिए छे कॉलम की नियूज हो सकती है, हो सकता हमारे अख़वार में इस पर एडिटोरियल लिखा जाएगा, और वो एडिटोरियल सप्लिमेंटरी जैसा होगा, कि ये कवोई का सुभाव कैसा होता है, जो पानी को पता कर लेता है, उस ये तीर्थली से वो बता रहे थे अपने कृश्मूर्थी भाई के वो एक खास तरह का कीड़ा होता है, उसमें पंक निकलते हैं, वो जब उड़ना जादा शुरू कर देता है, तो पता चल जाता है कि बस पानी कैसा होने वाला है, उसके लिए उनको मौसम विज्यान की गाम आदमी, किसान है, कारीगर है, उसकी कहानिया, उसके किसे, उसकी जो दरश्टी है, दुनिया को देखने की, दुनिया को समझने की, वो उसमें ज्यादा रहेगा, और वही लड़ाई लड़ सकेगा, ये जो पूरा मीदिया एक तो वेस्टनाइजड है, ये जो अंग्र अंग्रेजी की नकल करने की प्रवर्थी जादा है, हर एक अखवार का एक अंग्रेजी एडिशन निकल रहा, उसका ट्रांसलेशन अब इंडिया टुडे है, वो क्या कहेंगे आप उसको, कोई हिंदी में निकल रहा, तो स्वदेशी थोड़ी है, या आउटलुक है, वो एक क प्रवर्थी जादा है, साधरन आदमी के बारे में, बाकी पेज तो वैसे ही हैं सबरंगे, जबकि साधरन आदमी के पास बहुत कुछ है देने के लिए, बताने के लिए, सुनाने के लिए, तो ऐसा एक अखवार, या पत्रिकाएं, या बहुत सारी अखवार, जो दो तीन जिले में, चार जिले में, पांच जिले में केंद्रित होंगे, या एक दो जिले में भी हो सकते हैं, वैसे हमें निकालने हैं, वो तो तय है, उसी के प्रयास में हम लोग लगे हैं, अभी थोड़ा थोड़ा छोटा छोटा कोशिश है, फिर बड़ा होगा, करनाटक में हम ल कालना शुरू किया है अभी वो और थोड़ा बहतर हो जाएगा कुछ दिन में इसी तरह का हम करने वाले हैं ये तो हम लोगों का संकल्प है क्योंकि लड़ाई लड़नी है बड़ी तो ये अखवार साथ नहीं आएंगे लेकिन आपको अपनी जानकारी लोगों तक पहुंचानी है तो वो स्वरूप अखवारों का लाना पड़ेगा उनको थोड़ा लोकल बनाना है और लोकल बनाके और जो लोकल ट्रडिशन्स हैं हमारे उनको थोड़ा महत्तु देना है जो लोकल ग्यान भरी बाते हैं उनको थोड़ा सा सामने लाके ये जो हमारा अंग्रेजी वाला क्लास है इसके सामने उसको खड़ा करना है क्योंकि कभी लड़ाई तो ये बड़ी होने ही वाली है ये अंग्रेजियत वाला क्लास आपके खिलाफ पूरी ताकत से खड़ा होने वाला है वो आपके उपर सब तरह के आरोप लगाने वाला है आपके उपर सब तरह से हमला करने वाला है आपके खिलाफ एडिटोरियल लिखने वाला है शुरुआत तो होई गई है ये बंबई के साथ ही जानते हैं कि हमारे खिलाफ लिखना तो शुरू हो गया है कई अखवारों में तो आने ही लगा है राजीव दिक्षित तो विदेशी गाड़ी से चलता है स्वदेशी की बात कैसे करता है विदेशी पहन इस्तेमाल करता है एक संपादक ने लिख दिया कि मैंने उनको पेपसी पीते हुए देखा है हाँ लिख दिया इतने confidence है कि मैंने तो राजीव दिक्षित को पेपसी पीते हुए देखा है और यह अखवार है यह जो मराठी अखवार है लोक सत्ता उसके एडिटर ने लिखा कि मैंने राजीव दिक्षित को पेपसी पीते देखा है क्या आप सुदेशी की बात करते है विदेशी पैंच से लिखते देखा है अब आप जानते हैं आप तो मुझे जानते हैं हम सब एक दूसरे को जानते हैं इस लेवल पे जब खबरें लिखी जाते हैं दिन में कहेगा कि मैंने तो राजीव दिक्षित को वहाँ प्रोस्टिटूशन में जाते देखा है रेड लाइट एरिया में देखा है अभी क्या करेंगे आप उसका तो खंडन करते रहिए आप उसमें तो अपने को उतरना नहीं है अपने को तो दूसरे तरह से काम करना है ये तो होगा इसको आप कोई कम मत समझिये ये तो होगा इसमें मल्टी नैशनल के पैसे से लिखवाई जाने वाली भी खबरे होंगी जो उनके पैसे आजकल पैसे पे लिखवाई जाती है वो अच्छे से जानते हैं sponsored news होती हैं पकाइदा होती हैं सिर्फ advertisement ही नहीं आते हैं sponsored news आती है और वो news लिखवाने वाले लोग होते हैं अक्सर आपने देखा होगा अचानक से आठ दस दिन में खबर आ जाएगी कोई खबर के आधार पर वो लिख दिया कि चाई पीने से कैंसर कम होता हो गया अब ये सीधे दिखता है कि रुपिया दे के लिखवाई गई खबर है जिसमें चाई कंपनियों का अपना वेस्टेड इंट्रेस कभी आ जाएगा कि कॉफी पीने से ब्लड प्रेशर कम हो जाता है हाँ हर्ट अटेक नहीं आएगा पीजा खाते रही है हर्ट अटेक नहीं आएगा और उपर से टेपसी भी पीते रही है हर्ट अटेक नहीं आएगा तो ये सब जूट खबरे हैं यही बात हो रही है ना इस तरह की जूट खबरें, ये सब पैसा देके लिखवाई जाने वाली खबरें हैं, तो अगर इस तरह से लिखवाई जा सकती हैं, तो ये भी लिखवाई जा सकती हैं, कि आज़ादी बचाओ वाले तो सब एजेंट हो गए हैं, टाटा विरला डालमिया के, वो तो चाहते है कि ये विदेशी हटें तो टाटा फिरला डालमिया का सामरा जिस्था पिदो तो इस तरह का तो ये चलेगा अब इसमें क्या होगा कि अगर अपने पास कोई हतियार नहीं है तो तकलीफ आएगी इसलिए अभी से अपने को मन तयार करना है मानस बनाना है मिश्रा जी का मैं इसलिए आभार व्यक्त करता हूँ कि उन्होंने ये सोचने के लिए हम सब को दिया कि वैकल्पिक मीडिया बनाना है हम लोगोंने पहले से मान रखा है तै किया हुआ है कि वो बनाना है और उसको लोकलाइज मानने इस्थानिय इस्थानिकता के आधार पर चलाना है लोकल जो ग्रूपस हैं हमारे देश में जो समू हैं उनके आधार पर उनके ग्यान से उनकी प्रमपराओं को उनको प्रमुकता देखे उसमें और अपने पास जब हम बात हो रही थी न इंक्वाइरी जब करेंगे इस तरह का रविंद्र शर्मा का व्याक्यान सुनने के बाद हमें थोड़ा लगा कि इस तरह की इंक्वाइरी वही इंक्वाइरी हमारे अखवारों में आएगी वही हमारे लिए नियूज है हमारे लिए बड़ी नियूज होगी के आंदर प्रदेश के किसान पानी जानने के लिए क्या करते हैं तो पानी जानने के लिए हजार साल से वो ये करते हैं करनाटक के किसान पानी अच्छा बरसेगा नहीं बरसेगा उसके लिए क्या करते हैं तो वो ये करते हैं उत्तर प्रदेश के किसान क्या करते हैं, तो वो टेटहरी की आवाज सुनते हैं, या कुछ सुनते हैं, तो हो सकता है, उत्तर अंचल के किसान क्या करते हैं, तो वो ये करते हैं, हो सकता है कि कोई एकंग किसी पे होगा, कि ये पानी जानने वाले हिंदुस्तान में जो समू है वो क्या-क्या तरीके अपनाते हैं, बारिश अच्छा होगा, नहीं होगा, कम होगा, जादा होगा, इसको जानने के लिए तो ये खबर हमारे लिए बड़ी खबर होगे, ये हमारे लिए महत्तो की खबर होगे हमारे लिए ये ख़वर का कोई मतलब नहीं है के अरुण जैटली कहता है कि आयाद बढ़ने से देश का विकास हो जाएगा ये हमारे लिए हो सकता है दो लाइन की खवर हो या चार लाइन की खवर हो लेकिन टेटेरी की आवाज सुनकर पानी की पहचान करने वाला कोई उत्तरांचल का किसान कुछ कह रहा है तो वो हमारे लिए चार कॉलम की खबर होगी तो हमारा अखवार इस्थापित अखवारों से कैसे भिन्न होगा उसका एक मन में ये विचार अगर बनता है धीरे धीरे आप बनाएंगे लोकल हमें अखवार निकालने हैं एक एक दो दो जिले तीन तीन जिले में अखवार चलाने हैं इस्थानिय भाशाओं में चलाने हैं उसी तरह की मैगजीन चलाने है हम लोग इसपे भी काफी सोच रहे हैं की Community Radio होंगे Community Radio मानने 2-3 जिले में सुनने के लिए 2-4 जिलो में सुनने के लिए 2-5 जिलो में सुनने के लिए हाँ तो उसमें क्या होगा कि यही सूचना है जो कहीं से हमें मिल रही है हमारे समाज से हमारे लोगों में से तो ब्रॉड कास्टिंग का दूसरा स्वरूफ जो नेरो कास्टिंग का है वो भी हमारे मन में चल रहा है हो सकता है कि सालवर के अंदर एक दो ऐसे रेडियो इस्टेशन हम चलाएं अपने पास कुछ ऐसे कारी करता तो है जिन को यह आता है उदे भाई मेगानी है ऐसे और भी कारी करता है उनकी मदद से कुछ एक दो ऐसे रेडियो इस्टेशन भी चलाएंगे कुछ अख़बार निकालेंगे हो सकता है अपना टीवी चैनल भी चलाएंगे हो सकता है अपनी मेगजीन्स भी होंगी alternative media खड़ा करना है क्योंकि उसके बिना आप बड़ी लड़ाई नहीं लड़ पाएंगे थोड़े दिन में यह जो established media जब पूरी तरह आपके खिलाफ होगा तो सामन्य आदमी के मन में जो भ्रहम का निर्मान होगा उस निर्मूलन के लिए आपको तो ऐसा कुछ न कुछ करना पूड़े बस इतना मुझे सूचना देना था मिश्रा जी का बहुत धन्यबाद कि उन्होंने ये विशा उठा दिया और दूसरा धन्यबाद कि मुझे भी ये आपको सूचना देने का मौका मिल गया अब मैं श्री अभय भाई परताब हमारे जो कार्यकरता अलाबाद से आयो है उनसे निवदन करूँगा कि वो आभार प्रकट करे एक चीज जान लेगे कि अभय भाई नई आजादी उद्गोशित के लंबे समय तक संपादक भी रह चुके है उनसे निवदन कुरूँगा कि वो आभार प्रकट कर दिया है अभी जैसे अचुता नन जी बोल रहे थे तो हमारे साथियों के मन में कितनी ज्यादा जिग्यासा है प्रिंट मीडिया के प्रती ये खुल के आ गया साथ में उसके बाद सवालों की को जिस तरह से उठाया साथियों ने उससे ऐसा लगा एक बार की प्रहार प्रति प्रहार का दौर सुरू हो गया अचिता नंजी का उपर लेकिन मैं बता दूं कि अचिता नंजी बहुत सुल्जे हुए व्यक्ति हैं और देश के अच्छे संपादकों में से एक हैं और संपादकों की जो इस्थिती होती है प्रति दिन इसी तरह का द्वंद और इसी तरह का प्रहार प्रति प्रहार जहेलने वाले इस्थिती होती है और उसमें अचितान अंजी बड़े ही माहिर व्यक्ति है तो उससे अचितान अंजी के ना तो सहत पे कोई यसर पड़ता है और ना उनके मन में कोई आगरह दुरागरह आता है इस बात को आप लोग साफ साफ समझ लीजिए ये किसी भी अच्छे समपादक का ये गुण होता है कि कोई भी कितना भी बैचारिक रूप से हमला करे उल्टे सीदे सवाल पूछे वो जेलने ही पड़ते हैं वो रोज-रोज का काम होता है चिठ्ठी आती है तो उसमें पूछा जाता है कि आपको समपादक बना किसने दिया वही नहीं यहां तक की ये भी कहा जाता है की आप चोरी करते हैं क्या वहाँ बैच करके या समपादकी करते हैं बड़े उल्टे सीधे कोमेंट लोग लिखके भी भेजते हैं पहले 1995 के जनवरी में हुई थी दिल्ली में अचुता नंजी से, पहली मुलाकात थी मेरी, लेखन जगत में भी हम लोग अभी बिलकुल नए थे, नया नया लिखना दो तीन साल पहले से कुछ सुरू किया था, पत्रिका का काम हमने इलहाबाद में समहाल लिया था, उस समय हम और प्रदीब जी थे, साथ गए थे मिलने अचुता नंजी से, तो अचुता नंजी उस समय नौभराट टाइम्स में बरिष्ट सह संपादक हुआ करते थे, हम लोग नौभराट टाइम्स के दफ्तर में गए मिलने, हम लोगों के साथ बच्चों की एक टीम गई थी, जो हा लोगों के साथ नहीं थे, हम दो लोग गए थे मिलने, तो हम लोगोंने कहा कि उन बच्चों को कुछ मार्ग दरसन आपसे लेना है, हम लोग चाहते हैं कि बच्चों को लिए यहां मिला जे, अचुता नंजी ने कहा कि नहीं नहीं आप क्यों आएंगे यहां, मैं चलके आश्टल में हम लोग रुके हुए थे और ठीक नियत समय पे अचुता नंजी वहाँ पहुंच गए हम लोगों को नहीं यदपी हम लोग जनसत्ता के दफ्तर तक गए थे वहीं कुछ लोगों से मिलने उन बच्चों को ले करके लेकिन अचुता नंजी खुद आए मिलने और जिस समय मिलने आए उस समय बरसात हो रही थी दिल्ली में छटरी ले करके बहुत कम लोग चलते हैं अचुता नंजी छटरी लिये हुए बरसात में पहुंचे थे वहाँ पर तो अपने आंदोलन के प्रती अचुता नंजी की कितनी स्रद्धा है और कितना हम लोगों से आत् में छटपटा हाट है कि कुछ इस तरह का होना चाहिए और उस समय इन्हों ने कहा था नौभारा टाइंस में रहते हुए भी कि हम लोग मतलब वो अखवारों के अंदर का सत्य है जो समन्ने रूप से समपादक खुल के कहने में हिचकते हैं अचुता नंजी ने कहा था कि आ आप समझते क्या है हम लोगों को हम लोग सब्ते ऊड़ी हैं और Тथ चापते हैं तो कि अब अइसा समपादक होते हुए अचुता नंजी कुछ एसे आप लोकुमत समाचार में हैं अपनी श्थिति एक समपादक की जहां तक होती है जितनी वो कर सकता है देश के लिए समाज के लिए उतना वो करने की कुछिस करते हैं संपादक की इस्थिती सच में एक नौकर से ज़्यादा कुछ नहीं है आजकल अख़बारों में जो इस्थिती है एक नौकर से ज़्यादा संपादक की इस्थिती नहीं है ज्यादा तर जो बड़े अखबार हैं उनमें तो संपादक हैं ही नहीं उप संपादक हैं सहायक संपादक हैं मुख्य संपादक के रूप में मालिक ही होता है उनका और मालिक जो कहता है वो करते हैं संपादक नाम की संस्था ही खतम हो गई है अखबारों से और यदि संपादक कोई है तो ज़्यादा कुछ करने की इस्थिति में नहीं है ज़्यादा कुछ करने की कोशिस करता है तो खटा भी दिया जाता है पिछले साथ आठ साल पूरानी बात है चुटा नंजी को ठीक से याद होगा दिली के बड़े अख़बार में एक संपादक हुआ करते थे एक बार उन्होंने ऐस्टेटमेंट दे दिया कि मैन तो देश में प्रधान मंतरी केबद सबसे ज़्यादा महत्ती व्यक्ति कि इस्थिती सच में बड़ी कमजोर होती है इस समय जो इस्थिती हो गई है एक इस्थिती संपाजकों की थी आजादी के पहले की जब स्वतनता संग्राम चल रहा था जिसकी मोटी मोटी रूप रेखा अजुतानम जी ने रखी और पहले ही सुरू में सुरू के अपने वाग करकार थे पहले भी और आज भी है वो गांधी जी बीना विघ्यापन के अकभार नीकालने की बात करते थे गांधी जी का एक statement करते थे लिखा है उनुने एक यदि बिग्यापन के आधार पर अखबार निकालना हमारी मजबूरी हो भीना विग्यापन के हम अकभार न चला तो हमें अख़बार बंद कर देना चाहिए और अचुता नंजी के मन में भी जो छटपटाहट है वो यही कि इस तरह का कोई अख़बार का तंत्र बिक्सित हो कोई सुरू हो जो बिना बिज्यापन के अख़बार निकल सके बिना इस तरह के कमपनियों की मदद के बिना सत्ता में बैठे हुए लोगों की मदद के निकल सके तो वो सच में जनहीत का अख़बार होगा और आंदोलन उसके लिए प्रयासरत भी है आगे जैसे राजी भाई बता रहे थे वो पूरी तरह से प्लाइनिंग में है अपने आंदोलन के आगे उस पे हम लोग काम भी कर रहे हैं अचुतानन जी को जब भी हम लोग जहां भी कारेकरम में बुलाते हैं निश्चित रूप से आते हैं और नियत समय पे आते हैं अचुतानन जी आठ बजने में दो मिनिट कम था तो यहां हाजिर हो गए थे मैं उनका दिल से सारे कारेकरताओं की ओर से इस आंदोलन की ओर से फिर दैसे आभार प्रकट करता हूँ और आगे भी मैं मानता हूँ कि ऐसे सहयोग की बीच-बीच में जगरत पड़ती रहेगी हम लोग आपसे सहयोग लेते रहेंगे धाने